लेकिन तमाम काउंटर्स ऐसे थे कल जहां हमने दिखा कि मेटल में प्रेशर था सेल हिंद कॉपर नालकू यह अगर निफ्टी के बात करें तो आफकोर्स यह टाटा स्टील हिंडाल को जिस डिबलू स्टील में प्रेशर दिखा कहीं शॉट के मौके राहुल जी खोजने चाह जाम ही है तो अगर यह सपोर्ट लेवल टूटता है तो डेफिनेटली और डाउंसाइड या और पें देखने को मिल सकता है हिंडालकों की अगर हम बात करें तो एक सिमिलर स्ट्रक्चर पे है 605 और 600 के बीच में एक सपोर्ट लेवल है तो उसके नीचे आपको थोड़ा सा पेंड देखने को मिला है तो फिलहाल इस लेवल पे शॉट करना मुनासिद नहीं होगा शॉट नहीं करिये मतलब यह आपके लिए राय लेना ज़रूरी थी क्योंकि कल की हेवी सेल आफ के बाद यह लोगों की मन में सवाल उच्छे थी कि मिटल में क्या करना है क्या वहाँ पर और पें है ज्यादा उसमें आपको मौके नहीं खोजने चीए भारती एटिल इसके नतीजे आये थे दो दिनों हमने देखा कि पंदरसु रुपे से शेयर गिर के चोदोसु सत्व रुपे के आसपस आ गया है हाला कि कल आखरी के घंटे की ट्रेड में अगर आप देखेंगे इसके चार्ट को नो थोड़ी से रिकवरी जरूर अटार की भारती एटेल ने नम आरजिन में हलका से इंप्रूमेंट है आए दो परसंट बड़ी है जरा इसका चार्ट चेक कीजिए आप एशाली जी भारती एटेल क्या एक ट्रेड यहां पर लेना चाहिए तीजी का सो ट्रेंड में कोई भी खराबी अभी तक नहीं है 1420 के नियर टर्म सपोर्ट के साथ एक मांच देख सकते हैं ट्रेड ले इसमें तेजी करें टार्गेट क्या होगा आपके तो 1420 के स्टॉप लॉस के साथ तेजी कर सकते हैं फर्स टार्गेट रहेगा 1520 ठीक है 1420 रुपे का स्टॉप लॉस 1520 रुपे का टार्गेट बीच में खड़ा ये शेर 40 रुपे नीचे का स्टॉप लॉस लगा लिजी उपर 58 रुपे की लेविल के लिए आप इसमें तेजी करके चल सकते हैं फिर पीस्यू के शेर यह भी बहुत टूटे और कहने की ओवर वैलिवेशन वाले भी चिंता थी राइट्स ने कंसल्टेंसी के लिए हड़कों के साथ करार किया है कल हमने दिखा कि चो तरफा भी कवाली थी आप रेलवे का कोई भी शेर उठा के देख लिजी आपको 5 परसंट, 7 परसंट, 8 परसंट तोड़ता हुआ दिखाए दिया विरीश सर ये राइट्स का जो करार है हड़कों के साथ कितना इंपोर्टन लग रहा है और क्या रेलवे में जो करेक्शन आ रहा है इसको बाई करना चाहिए या फिर चुके वैलवेशन थोड़े से फ्रॉथी हो गए थे, थोड़ा से समबल के पोजिशन ले वहाँ पर ये रेलवे काउंटर में फ्रॉथी करेक्शन डेफिनेटली कम हो रहा है ये अच्छी बात है और हम एक्सपेक करते हैं कि इसमें एक बाउंस बाई जरूर आएगा जब मार्केट कभी संबल लेगा तभी जहां तक राइट्स और हुटको की करार का सवाल है हमें लगता है कि ये प्ले आउट होने में तोड़ा टाइम लगेगा तो इसको आप जल बाजी में रीड ना करें